आओ आपको दिखाते हैं China Border के पास घर कैसे है। अगर ये पड़ा दिखा मुझे यहाँ पे तो उठा के ले जाऊंगा चाइना, और फिर वहाँ पे देख लेना जो होगा, मेरे मेरी जिम्मेदारी नहीं है फिर। हाँ वो भी नहीं दे रहे।
हुन्छ भन्नु दाम दाम दिएन।
हाँ, अंकल कह रहे एक दिन का सौ रुपये किराया है एक गाड़ी का, लेकिन हम अस्सी मांगते हैं फिर भी नहीं मिलते।
दिएन।
डेढ़ साल से खड़ी है तो बेचते नहीं हो आप ये गाड़ी, बेच दो।
डेढ सौ बिस बिस गरेको।
ये देखो भाई, ओ भाई साहब पूरे जाले जाले, ऐसा लग रहा है स्पाइडरमैन का घर यहीं पे बसा रखा था। और जंग भी लग गया भाई वहाँ पे। तो देखो इतने करोड़ों की गाड़ी है भाई, कोई ऐसी डेढ़ डेढ़ साल से लवारिस कैसे छोड़ सकता है बताओ। मतलब मेरी ब्रांड न्यू गाड़ी इस हालत में यहाँ पे खड़ी हुई है वीराने में, तो कौन ही सहेगा भाई। ट्रेस पासिंग करवाते हो वहाँ से शॉर्ट गन मारेगा कोई टाट पे और सीधा पट से हेडशॉट। ये एरिया ना मुझे मतलब हिमाचल और प्रॉपर उत्तराखंड वाले गाँव की वाइब दे रहा है। मतलब लोग भी वैसे ही है, हालांकि उन्हें ढंग से hindi आती नहीं है, टूटी फूटी hindi बोलते हैं। तो भाई पहले ही एक और होटल मिल गया, अच्छा है ये ना। तो यहाँ पे मैंने रूम भी देख लिया, बढ़िया है। वाईफाई की स्पीड भी अस्सी नब्बे एम बी पी एस आ रही है और हीटर भी है भैया के पास, तो रात को ठंड नहीं लगेगी। टोटल सब कुछ मिला के, हीटर वीटर मिला के नाइनटीन हंड्रेड का पड़ रहा है अपने को नेपाली करेंसी में, यानी इंडिया के बारह तेरह सौ रुपये। और मैंने इनसे बात कर लिया डॉलर में, तो वो कह रहे ठीक है मेरे को फोर्टीन डॉलर दे देना टोटल यूएस डॉलर, तो हो जाएगा काम। बढ़िया यार, हीटर की भी अब टेंशन नहीं, अपना नहीं निकालना पड़ेगा, इन्हीं का यूज़ कर लेंगे बड़े वाला। और मस्त रूम गरम गरम, हाँ पार्किंग भी अंदर है सबसे बढ़िया। और बॉर्डर जस्ट यहाँ से पाँच मिनट की दूरी पे है, सुबह उठेंगे और कट लेंगे। यार बाकी तो सूटकेस नहीं निकाल रहे, एक बस जो कैमरा वाला बैग है ना जिसमें मेरा लैपटॉप वैपटॉप है, बस ये ले चलते हैं, बड़े वाला सूटकेस की ज़रूरत नहीं है। और होगी भी तो यहाँ पे आके निकाल लूँगा भाई, ब्रश वगैरह जो भी चाहिए होगा। तो जी ये रूम है, फटाफट टूर ले लो। वही एक सिंगल बेड एक डबल बेड। यहाँ पे लगभग फैमिली रूम में ना यही होते हैं, एक डबल बेड देते हैं, एक सिंगल रूम बेड दे देते हैं। अब इसे फैमिली रूम क्या हो नॉर्मल रूम क्या हो सेम चीज़ है। बाकी भैया यहाँ पे हीटर चला रहे हैं तो मस्त गर्माहट मिलेगी। और बाथरूम और दिखा दो एक बार अंदर जाके जरा। ये इस तरह का बाथरूम मिलता है। गर्म पानी भैया कह रहे हैं सोलर पैनल लगे हुए हैं तो दिन में आएगा, अभी शाम के टाइम तो इतना नहीं आएगा। सुबह कितने बजे तक आता है गर्म पानी?
उतना सुबह ऐसे ही नाइन टेन
आ जाएगा नौ दस बजे तक पक्का मिलेगा?
हाँ।
नहीं मिलेगा तो आप करके दे दोगे थोड़ा सा गर्म पानी?
ओके ओके हम बकेट में दे देंगे आपको।
ठीक है, क्योंकि आज भी हम ना मुंह हाथ नहीं धोया क्योंकि ठंडा पानी था।
आग ओके ओके हम उधर हम आग जल रहा है ना आग का बकेट कर दिएगा।
हाँ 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 वहाँ कर देना। चलो ठीक है, ठीक है, thank you so much. Okay ji. Wifi password Sonam one two three four five. तो अभी थोड़े से हाथ सेक लेते हैं, गर्म कर लेते हैं और फिर बाहर निकलते हैं। आपको ना मैं टूर दूंगा यहाँ का, ये जो गांव है ना छोटा सा, कि भैया China Border पे लोग कैसे रहते हैं, घर कैसे हैं यहाँ के, दुकानों पे क्या क्या बिकता है और लोगों की दिनचर्या क्या है बेसिकली। क्योंकि अभी शाम के नेपाल में तो चार ही बजे है, चार नहीं साढ़े चार हो गए हैं, बट हमारे पास एक डेढ़ घंटा है अंधेरा होने में, तो इसलिए थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं चल के। लो भाई हाथ सेक लो फटाफट फिर निकले। ठीक है भाई पचास साठ के ऊपर ही आ रही है। आप खुद ही सोचो भाई कि बॉर्डर के इतने पास है गाँव, ऐसे रिमोट एरिया में, और यहाँ पे भी फाइबर लगा हुआ है। जी हाँ भाई ये फाइबर है, तो, तो अपलोडिंग स्पीड भी अच्छी आएगी। अपना इंटरनेट वगैरह का काम तो डन है आज रात के लिए। आज वो सामान शिफ्ट कर लेते हैं फटाफट से। यहाँ पे चाबी ले गए क्या वो? चाबी की दे दो। चलो जी चलो, दो ही सामान है अपना। ये हीटर भी ले आना है। पता है कुछ होटल्स होते हैं जहाँ पे ना घुसते ही आपको पॉजिटिव सी फील आती है, वैसे ही है, मतलब दिखने में भी अच्छा, सिंपल सोबर, ऐसे गंदगी नहीं है, और रूम भी अच्छे, और वाईफाई जहाँ पे हमें मिल जाए भाई अपना तो फिर कुछ ना मिले, भले ही वाईफाई और एक बाथरूम साफ होना चाहिए, मेरा गुजारा हो जाता है मस्त। चलो आओ एक्सप्लोर करते हैं, गाड़ी को यहीं खड़ा कर दिया है, ट्राईपोड ले लेते हैं बस गाड़ी में से, फिर चलते हैं। बाकी यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है 8 दिसंबर 2023, मैं हूं अभी नेपाल और चाइना के जस्ट बॉर्डर पे। एंड आप देख रहे हो भाई नमस्ते ऑस्ट्रेलिया road trip का एक और नया एपिसोड। इस ट्रिप पे हम निकले हुए भाई इंडिया से ऑस्ट्रेलिया अपनी scorpio-n को लेके 110 दिनों के लिए, जिसमें हम भाई 11 से ज्यादा कंट्रीज ट्रेवल करेंगे एंड 25,000 किलोमीटर गाड़ी को चला के पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया में। बहुत ही तगड़ी वाली एपिक रोड ट्रिप है। जैसे आपने लंदन ट्रिप को सपोर्ट दिखाया वैसे ही इस ट्रिप को भी दिखाते रहना। टाइम टू टाइम सुबह 9 बजे वीडियो आ जाती है। अभी जब तक हम चाइना से एग्जिट नहीं करते हर ऑल्टरनेट डेज पे आ रही है। जैसी चाइना एग्जिट कर जाएंगे धड़ाधड़ भाई रोज ऐसे रेल लगा दूंगा वीडियो की हर रोज सुबह सुबह, ठीक है जी। बाकी आप में से जो लोग भी पूरा वर्ल्ड मेरी तरह घूमना चाहते हो वो भी फ्री में, जी हाँ बिना पैसे लगाए, और ट्रैवल करते करते पैसा भी कमाना चाहते हो, तो मैंने एक कोर्स लॉन्च कर दिया, डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक दे रखा है, जाके भाई अभी के अभी एनरोल करो। मेरा कूपन कोड यूज कर लेना आई बी फोर्टी, चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जितने भी लोग वो कोर्स लेंगे ना भाई उनके साथ वेबिनार भी होगा मंथ में एक बार, ऐसे one on one video call के थ्रू। तो कोई भी क्वेश्चन आंसर हो इस ट्रिप से रिलेटेड या किसी भी वीजा या कुछ भी रिलेटेड हो तो आप वन ऑन वन मेरे से वीडियो कॉल पे पूछ पाओगे, ठीक है। तो चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा। चलो जी आओ आपको दिखाते हैं China Border के पास घर कैसे है नेपाल में। रोड्स तो मैंने पूरे दिन में आपको इतनी बार दिखाई दिया भाई, कुछ खास नहीं है, यहाँ के लोग बेचारे परेशान ही रहते होंगे। होटल के जस्ट साइड में ये है excellent holidays Nepal travels and tours, मतलब टूरिंग एजेंसी। आपको कुछ भी ट्रैकिंग वगैरह का बुक करवाना हो वो आप यहाँ से करवा सकते हो। आओ थोड़ा ऊपर चलते हैं, वहाँ पे दुकानें देखी थी मैंने दो चार। अच्छा जो इमिग्रेशन ऑफिस था ना भाई वो यही बिल्डिंग है, तो इमिग्रेशन ऑफिस के जस्ट साइड में ही हमने होटल लिया है, देख लो। आ जाओ जी। ये देखो भाई कितना बड़ा होटल है, यंगीला होटल एंड लॉज। तो यहाँ पे ना जो ये गांव है आसपास बॉर्डर के जितने भी, इनका सबका मतलब गुजारा वही भाई टूरिज्म से ही चलता है। जितने टूरिस्ट यहाँ से वहाँ जाते हैं या वहाँ से यहाँ आते हैं तो वो लोगों को रूम चाहिए, खाना चाहिए, उसी में जो है इनकी इकोनॉमी टिकी हुई है पूरी। क्योंकि यहाँ पे तो भाई फैक्ट्री वैक्ट्री तो कुछ भी नहीं है और गुजारा भी क्या ही है, सारा टूरिज्म सेक्टर पे ही चल रहा है यहाँ पे चीजें। यहाँ पे होटल है भाई, वैसे तो अपने होटल में, होटल कह रहा हूँ, यहाँ पे रेस्टोरेंट है एक खाने के लिए, वैसे तो अपने होटल में ही मिल जाएगा खाना, तो मैंने उन्हीं को कह दिया बना देंगे वो कुछ भी बढ़िया सा।
ओ वर्कशॉप भी है भाई, सही है। ये देखो यहाँ पे पंचर वंचर लगवाना हो लग जाता है। तो स्टेपनी क्या कहते हो, खुद ही कर लेंगे वैसे स्टेपनी तो हम, है ना, टाइट है। देखते हैं सुबह कितने बजे खुल जाती है शॉप ये, सात बजे यहाँ नेपाल के सात बजे। ठीक है चलो सुबह जाते जाते ना स्टेपनी टाइट करवा लेंगे और हवा भी भरवा लेंगे, टायरों में कम हो रही है गड्ढों की वजह से ना काफी ज्यादा। और वो ये वॉशिंग का है, वॉशिंग भी हो जाएगी सुबह, हो जाएगी वॉशिंग। चलो देखते हैं वॉशिंग करवा लेंगे, गाड़ी बहुत ज्यादा गंदी हो रही है क्योंकि आज। ये देखो भाई वो गाड़ियाँ खड़ी हुई है जो मैं आपको बता रहा था ना, चाइना से इंपोर्ट होती है यहाँ पे और फिर कस्टम क्लियरेंस के बाद लोगों के पास या शोरूम पे पहुंचती है। तो ये पूरा टेपिंग वेपिंग कर रखी है बोनट पे ताकि स्क्रैचेस ना आए। और यहाँ देखना कितनी मिट्टी लग रही है, मेरी गाड़ी ऐसे नई आए तो मैं तो लुई ना, मैं तो मना कर दूं भाई इतनी ज्यादा स्क्रैचेस। ब्रांड पता नहीं कौन सा है, तो चाइनीज ही पीछे देखते आओ। थोड़ा थोड़ा लुक ना मिनी कूपर जैसा लग रहा है इसका, है ना, मतलब मिनी कूपर और स्विफ्ट को कंबाइन कर दिया हो ऐसा लग रहा है। ये देखो भाई ब्रांड का नाम है ओरा, ओ आर ए, मॉडल कहीं भी नहीं लिखा हुआ। चाइना आपको पता है भाई कॉपी करने में तो एक नंबर का है, कोई भी गाड़ी का कॉपी कर सकता है वो। ये देखो भाई मुर्गे ही मुर्गे, आज वो पकड़ते हैं मुर्गों को। भग गए, कह रहे इंडिया का मुर्गा आ गया हम नेपाली मुर्गों को परेशान करने के लिए। <laughs> अरे हेलो how are you, किची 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 छोटू काटा अगर भाई साहब मेरे को तूने, सुन रहा है, काटना नहीं है बस, और कुछ भी कर लो। दूध पीना है, अच्छे हैं। ये देखो भाई एमजी की जेड एस ई वी खड़ी हुई है, इंडिया में भी बिकती है ये, ये भी सीधा चाइना से इंपोर्ट हो रही है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे थोड़ी बहुत बसें रुकी हुई है, टूरिस्ट मेरे ख्याल अंदर खाना खा रहे होंगे। डॉगी के लिए बिस्किट ले लेते हैं अगर मिल जाएंगे तो देखते हैं। आज कैरम बोर्ड चल रहा है, एक स्ट्राइक मैं ले लूँ? आओ भाई कैरम बोर्ड खेलते हैं। वो ब्लैक जाएगी पहले तो, कहाँ है लाइन ही नहीं। अच्छा ये रही। तो भाई वो ब्लैक वाली गोटी अपने को अंदर डालनी है, let's see जाती है कि नहीं। अरे <laughs> दिखाना, फाउल हो गया भाई, खेलो खेलो आप। <laughs> बिस्किट भाई बिस्किट कौन है यहाँ पे? ड्रिंकिंग श्रिंकिंग चल रही है यहाँ पे।
बिस्कुट बिस्कुट तो
बिस्कुट हाँ हाँ ये वाले दे दो। कितने का ये पैकेट? एक पैकेट दी छोटे वाला। हाँ, एक नहीं नहीं सिंगल चाहिए, सिंगल एक सिंगल पच्चीस दो दे दो फिर ये लो। उन भाई को पाँच डॉलर दिए थे ना, उन्होंने चेंज दे दिए थे, तो नेपाली करेंसी अपने पास थोड़ी बहुत है। आ जाओ, यहाँ पे तो माहौल बन रहा है, <laughs> रात का कार्यक्रम शुरू होने वाला है यहाँ पे, समझ रहे हो ना। <laughs> आओ जी। हाँ यहाँ तो रेस्टोरेंट कैफे में भी रखी हुई है लोगों ने बोतलें बेचने में। हिमाचल वगैरह में भी दिक्कत नहीं है पता है, जो कसोल के कैफे है ना छोटे मोटे या गेस्ट हाउस है वो भी रखते हैं। कहाँ गया वो डोगी मेरा? आ जाओ, ये ले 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 ले। अरे सुन ले भाई, इग्नोर मार रहा है। अरे अरे कहाँ भाग गया क्या? ये लो, डराओ मत भाई अंकल, प्यारे बच्चे को। इधर आ जा, साइड में आ जा। ये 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 कहाँ जा रहे हैं भाई साहब? यहाँ बस बस खड़ी है भाई वहां पे, तो इसलिए वहां नहीं रख सकते, यहाँ रख देते हैं। एक ही डॉगी है पूरे, और कहीं नहीं दिख रहा मुझे। आजा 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 आजा, ये ले, खाओ जी खाओ, बिस्किट खाओ। अरे हाथ नहीं खाना भैया, बिस्किट खाओ बिस्किट। लो जी चलो खाओ। अगर छोड़ा बेटा, सुन रहा है? ओए हेलो मिस्टर, इधर कहाँ गया? इधर इधर इधर, देख कैसे छुप गया। अगर खाया नहीं, मैं आ रहा हूँ अभी दस मिनट में, अगर ये मेरे को पड़ा हुआ दिखा अगर ये पड़ा दिखा मुझे यहाँ पे तो उठा के ले जाऊंगा चाइना, और फिर वहाँ पे देख लेना जो होगा, मेरे मेरी जिम्मेदारी नहीं है फिर। <laughs> बिना पासपोर्ट के ले जाऊंगा। चलो बाय, टाटा सी यू. ये देखो दस कदम चलते ही एक और रेस्टोरेंट है या ग्रोसरी स्टोर है। तो मैं कहा ना लोग ज़्यादातर कमाई यहाँ पे होटल और रेस्टोरेंट से ही करते हैं। वो ऊपर दिख रहे हैं भाई, वहाँ पे भी मेरे को लग रहा है एक दो होटल बन रहे हैं और लोगों के घर भी है, तो वहाँ चल के देखते हैं थोड़ा सा लोकल लाइफ में। ये तो थोड़ा टूरिस्ट एरिया हो गया, ऊपर थोड़ा सा ना वो हो जाएगा। अच्छा ये तो गैराज है भाई किसी का, रिपेयरिंग वगैरह करवानी हो कुछ भी। और यहाँ भी बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी है, आओ कुछ यूनिक गाड़ियाँ ढूंढते हैं। एंड ये भाई पूरा स्टॉक देखो, एमजी की जेड एस ई वी जो इलेक्ट्रिक गाड़ी इंडिया में भी आती है ना, वो खड़ी है लाइन से कितनी सारी। ये सारी की सारी गाड़ियाँ ना भाई टोयोटा की जो हाईलैक्स है उसके जैसी बनाई गई है, ऐसे पिकअप ट्रक है फोर बाई फोर वाले। अभी हम देख रहे हैं भाई वहाँ पे जाने का रास्ता, एक ब्रिज सा दिख रहा है बड़ा कूल सा, वहाँ भी एक दो गाड़ियाँ खड़ी है, वो भी देखते हैं। आ जाओ। पाली नहीं आती, hindi आती, hindi आपको आती hindi? hindi. ये गाड़ी है किसकी है इतनी सारी?
यो गाडी राखेको पार्किङ
पार्किंग है। अच्छा तो यहाँ से काठमांडू जाएगी ये? कहाँ जाएगी ये गाड़ियाँ?
काठमाडौँ।
काठमांडू ना, हाँ ओके ओके। देख रहे थे हम कैसी गाड़ी है, कितने टाइम से खड़ी है यहाँ पे ये जो गाड़ी है यहाँ पे, कितने दिन से खड़ी है, कितने दिन?
hindi बुझिनँ। दिन बिस गाडीको एक वर्ष पाँच महिना भयो।
टाइम टाइम
पाँच महीने?
उताको उता बिसवटा गाडीको
बीस गाड़ी पाँच महीने से खड़ी है यहाँ,
एक वर्ष पाँच महिना भयो।
एक वर्ष पाँच महीना, डेढ़ साल से।
अँ अस्सी रुपियाँ गरेको सय रुपियाँ दिँदिनँ भन्छ अनि असी रुपियाँ भन्छ हुन्छ भन्नु दाम दाम दिएन
ओ भाई साहब। अच्छा अच्छा, हाँ वो भी नहीं दे रहे। हाँ, अंकल कह रहे एक दिन का सौ रुपये किराया है एक गाड़ी का, लेकिन हम अस्सी मांगते हैं फिर भी नहीं मिलते, डेढ़ साल से खड़ी है।
दिएन।
तो बेचते नहीं हो आप ये गाड़ी?
डेढ सय बिस बिस गाडीको
बेच दो, बेच दो ये गाड़ी, आप, आप चलाओ, चाबी कहाँ है इसकी?
थाहा नै है।
<laughs> नहीं ना, आएंगे आएंगे वो लेने आएंगे आपके। कितने पैसे है टोटल इनके आपके?
अब दिनको असी रुपियाँ असी रुपियाँ एक साल पाँच महिना भयो कति पाउँछ नि यिनीहरूको हिसाब गर्नु पऱ्यो।
हाँ ओ, ओ कितनी गाड़ी है टोटल, कितनी गाड़ी है सारी?
यहाँ जम्मा अहिले अहिले कति छ असी गाडी छ सानो ठुलो
अस्सी गाड़ी, एट्टी भाई एट्टी गाड़ी है। एक दिन का सौ रुपये भी किराया पकड़ो तो आठ हजार रुपये किराया बनता है नेपाली में, और डेढ़ साल से कोई पैसा नहीं दिया गया, खड़ी हुई है बस। ये देखा ना मैंने आपको दिखाया भाई, मकड़ियों के जाले लग गए नई नई गाड़ियों में। तो अंकल के लाखों रुपए अटके पड़े हैं। कोई देख रहा हो भाई सरकार से तो अंकल जी की मदद। आपकी है पार्किंग पूरी?
पुरा पुरा
हाँ ठीक है, चलो बढ़िया लगा आपसे मिलके।
यो जम्मा।
मैंने बोल दिया वीडियो में, अब जिनकी ये गाड़ियाँ होंगी वो आके ले जाएंगे और पैसे दे जाएंगे आपको, ठीक है?
पैसा नदिए गाडी नछोड्ने।
हाँ गाड़ी और क्या भाई, सही कह रहे हैं अंकल, जब पैसे नहीं देंगे तो गाड़ी क्यों छोड़ेंगे, है ना भाई? पैसे लेना पहले फिर गाड़ी देना।
गाडी।
हाँ ठीक है जी। भाई गाड़ियों की हालत तो ना बहुत ख़राब हुई पड़ी है यहाँ पे, मतलब ऐसा लग रहा है कई कई महीनों से खड़ी हो। एक गाड़ी दिखाता हूँ, उसमें लिटरली मकड़ी के जाले लगे हुए इतने सारे। ये देखो भाई, ओ भाई साहब पूरे जाले जाले, ऐसा लग रहा है स्पाइडरमैन का घर यहीं पे बसा रखा था। और जंग भी लग गया भाई वहाँ पे तो देखो, क्योंकि बारिश वारिश पड़ रही होगी इतने टाइम से, तो बहुत बुरी हालत हो रखी है। सायाक मोटर्स की है ये, लोगो उनका मैक्सस टी सिक्सटी। भाई ले जाओ, इतनी बढ़िया बढ़िया गाड़ियाँ हैं यहाँ पे खड़ी कर रखी है फालतू में, बताओ। ये देख लो भाई क्या हालत हो रखी है बताओ, हर जगह जाल है, है मिट्टी जाले मिट्टी जाले। भाई नई गाड़ी है ब्रांड न्यू, मतलब अभी तक ये एक एक किलोमीटर भी नहीं चली हुई है, सोचो ये हाल हो रखा है। ये देखो भाई यहाँ भी पिकअप ट्रक खड़े हुए हैं, मतलब ये भाई आराम से इंडियन करेंसी में बीस पच्चीस लाख का तो एक पिकअप ट्रक हो गई चाइना में, है ना। और कितनी गाड़ियाँ खड़ी है यहाँ पे अंकल बता रहे हैं अस्सी से सौ गाड़ियाँ, तो कितना करोड़ों का माल है भाई। ये देख लो भाई सब हुए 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 सारी ब्रांड न्यू गाड़ी है, बट हालत इनकी ब्रांड न्यू वाली नहीं है। बेचारे अंकल की पार्किंग भी खत्म हो रखी है पूरी की पूरी, पैसे भी नहीं मिल रहे, और जिनकी गाड़ियाँ है ये उनका भी कोई हता पता नहीं। एक गाड़ी को तो अंकल ने अपनी स्टोरेज यूनिट बना ली, वो देखो घास फूस भर रखी है पूरी गाड़ी में। भाई इनकी चाबियां लगी होती तो मस्त हम टेस्ट ड्राइव पे चले जाते एक एक को लेके, या फिर अंकल भी खुद चला लेते, बट चाबी ऑब्वियसली लेकर गए हुए भाई वो। किसी को आइडिया होना बताना भाई, ये कंपनीज की गाड़ी है, मतलब शोरूम वालों की गाड़ी है या इंडिविजुअल कस्टमर्स की गाड़ी है, चाइना वाले की है या नेपाल वालों की है, तो मेरे को जानने की उत्सुकता हो रही है बड़ी कि इतने करोड़ों की गाड़ी है भाई, कोई ऐसी डेढ़ डेढ़ साल से लवारिस कैसे छोड़ सकता है बताओ। हाँ, लग तो रहा है कंपनी की है, मेरे को या तो ये लग रहा है उन्होंने कस्टम ड्यूटी पे नहीं करी इसलिए ले जाना अलाउड नहीं है, या ये हो सकता है कंपनी वाले ने कस्टम ड्यूटी पे अभी करते ही ना हो, जब इनके पास ऑर्डर आता हो ना तभी ये कस्टम ड्यूटी पे करके सीधा कस्टमर को भेजते हो। बट डेढ़ डेढ़ साल से खड़ी हुई गाड़ी कौन ही कस्टमर लेगा, मैं तो जिंदगी में ना लूँ, मैं ना सहता भैया। मतलब मेरी ब्रांड न्यू गाड़ी इस हालत में यहाँ पे खड़ी हुई है वीराने में, तो कौन ही सहेगा भाई। मैं तो कहूँगा मुझे नहीं चाहिए, ले जाओ गाड़ी वापस। लेकिन कुछ भी कहो भाई, चाइना कॉपी बड़ा मस्त करता है, मतलब एक से एक गाड़ियाँ बना रखी है इन्होंने अपने अलग अलग ब्रांड्स की, और लुक वाइज भी तगड़ी भाई साहब। हाँ, मुझे भी ये वाली सबसे बढ़िया लग रही है भाई, नीला वाला पिकअप ट्रक, क्या लुक आ रही है, ओए होए गजब का स्टांस है भाई। बाकी ये ऊपर देख सकते हो आप भाई, घर बने हुए लोकल लोगों के, जैसे अंकल जी थे जिनकी पार्किंग है वो उन्हीं का घर होगा यहाँ पे कहीं पे, इस तरह का पूरा एरिया, और ऊपर पहाड़ी पहाड़ मस्त भाई एकदम। एंड वो जो आप पहाड़ी देख रहे हो ना भाई, वो पहाड़ी बस उससे पीछे चाइना ही है समझ लो। हो सकता है ये पहाड़ी भी चाइना में ही एग्जिस्ट करती हो, कह नहीं सकते। एंड वो वहाँ पे मेरे ख्याल से होटल वोटल कुछ बन रहा था, बट या तो आग लगी पड़ी है या फिर कई सालों से कंस्ट्रक्शन हुई नहीं, पता नहीं क्या पंगा है। आओ थोड़ा सा और अंदर की तरफ जाते हैं भाई, गाँव में देखते हैं। वैसे पता है जो इंडिया नेपाल, इंडिया कह रहा हूँ, इंडिया चाइना, अबे क्या बोल रहा हूँ मैं, इंडिया पाकिस्तान के जो बॉर्डर है ना, वहाँ के जो गाँव है वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस होती है। मतलब हमारे आर्मी वाले ऐसे घरों के बाहर भी तैनात होते हैं प्रॉपर सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया की बात है ना। लेकिन नेपाल और चाइना के रिलेशनशिप काफ़ी सही है, तो सिक्योरिटी तो है नो डाउट, बट इतनी वो नहीं है कि बंदूकें वंदूकें लेके खड़े हुए हैं या रिस्ट्रिक्शन है, वीडियो नहीं बनानी। आपने देखा नेपाल बॉर्डर पे मस्त वीडियो बनाने दे रहे थे भाई वो कि हाँ बना लो बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। चाइना में ऑब्वियसली दिक्कत है, पर नेपाल साइड में अरे तो बंद है भाई, किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी में ले जा रहे हो तुम मेरे को, हैं ट्रेस पासिंग करवाते हो, वहाँ से शॉर्ट गन मारेगा कोई टाट पे और सीधा पट से हेड शॉट। <laughs> चलो आओ नीचे से देखते हैं कोई रास्ता। इस गाड़ी की लाइट देखो भाई कैसे ऐसे मस्त ना थ्री डी सा स्ट्रक्चर लग रहा है, बाहर की तरफ निकला हुआ। थ्री डी तो है ही मतलब ऑब्वियसली, पर दिखने में बढ़िया लग रही है यार। चाइना वालों एक दो गाड़ी हमारे इंडिया में ही भेज दो मस्त मस्ती कोई ऐसी सस्ती बीस पंद्रह लाख रुपए में। वैसे mahindra और टाटा भी भाई अपने देश के लिए काफ़ी सही कर रहा है, मतलब इतने कम प्राइजेस में अच्छी गाड़ियाँ निकाल रहे हैं, इंजन वाइज भी और कंफर्ट वाइज भी, फीचर वाइज भी, और सबसे मेन भाई सेफ्टी वाइज भी 5 स्टार गाड़ी जैसे scorpio-n भाई। मैं दूसरे देशों में लोगों को बोलता हूँ ना कि 30 लाख रुपए की गाड़ी है, लोग हैरान हो जाते हैं, वो कहते हैं लैंड क्रूजर के टक्कर की गाड़ी निकाल दी है 30 लाख रुपए में। तो मैं कहता हूँ इतना तो नहीं, ये ज़्यादा हो गया, बट ठीक है, फिर भी साइड लुक ना लैंड क्रूजर जैसी लगती है अपनी scorpio-n की कहीं ना कहीं। और 30 लाख में भाई नो डाउट अच्छी गाड़ी है, बढ़िया। हम तो इतना किलोमीटर चला चुके हैं और इस ट्रिप को खत्म होते होते 60,000 के आसपास चल जाएगी वो गाड़ी पूरी, 60 नहीं 55 तो चली जाएगी, तो बढ़िया यार। ये आगे भाई हम वो घास फूस वाली गाड़ी में देखो पूरा चारा रख रखा है गाय भैंस को चराने वाला गाड़ी के अंदर। यार नई गाड़ियों की ये हालत है, मेरे को मतलब सोच के हैरानी हो रही है क्या चल रहा है भाई। ये इतनी ब्रांड न्यू चमचमाती रैपर तक चढ़े हुए उन गाड़ियों के ये हाल है यहाँ पे वीराने में। अरे घास फूस वाली गाड़ी तो खुली हुई है भाई, शीशा भी खुला हुआ है इसका। और ये देखो अंदर से भी आप देख सकते हो भाई ब्रांड न्यू गाड़ी की क्या हालत कर रखी है, पूरा मिट्टी मिट्टी, मतलब शीशा तक बंद करना भूल गए वो। और अंदर से इंटीरियर तो अच्छे लग रहे हैं ना यार, BMW वाला वो लगा रखा है गियर नोब जो X3 में आता है शायद से। हाँ भाई बढ़िया है यार गाड़ी तो। और इसकी सेकंड रो देखें, अच्छा ये लॉक है, चलो पर खुल सकती है अंदर से ये भी। एंड ये डीजल या पेट्रोल जो भी गाड़ी होएगी उसके लिए। भैया अगर नहीं चाहिए गाड़ी तो मेरा एड्रेस और नंबर लिख लो, मुझे गिफ्ट दे दो एक, मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, दे दूंगा 1-2 लाख रुपए, कोई नहीं। What is up, what is up, क्या ये? ओ हाँ, तो अब तो ये काफ़ी गाड़ियों में आ रही है। अरे हाँ, बोनेट भी खुला हुआ है और कपड़े सुखाने के लिए यूज़ भी किया हुआ है पत्थर रख के। कुछ तो लफड़ा है इस गाड़ी में, ऐसे तो नहीं क्योंकि हर गाड़ी के शीशे बंद है, सिर्फ इसी गाड़ी के खुले हैं और इसमें चारा भी है भाई, पता नहीं। चलो चले आओ, क्या करना हमें। अंकल कहीं इसी में सोते हो कह रहे हैं, मेरी पार्किंग तो हड़प ली है, हम मैं इसी में सोऊंगा मस्त। बताओ अंकल जी की जो भेड़ बकरियां गायें हैं उनके लिए जगह नहीं बची, गाड़ियों ने सारी जगह ले ली। मुर्गे देखो, ये गायें हैं, गायें दूध देती है। अच्छा ये देखो भाई, ये घर आपका है ये वाला? अच्छा यहाँ पे अंकल जी रहते हैं भाई, और ये इनके पूरे पशु पक्षी जिससे इनका गुजारा चलता है। बाकी पार्किंग के भी पैसे भाई देखा जाए तो अच्छे खासे आ सकते हैं, मिल नहीं रहे वो अलग बात है। ये देखो भाई टीन के इस तरह से छोटे छोटे शेड भी बने हुए, लोगों ने अपनी दुकानें बना रखी है। वैसे इनकी छत देखोगे ना भाई इस तरह की है ताकि बारिश और स्नो पड़े तो टिके ना इसके ऊपर, ऐसे ढलान से नीचे आ जाए पूरा। और रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी सिस्टम अच्छे से बनवा रखा है कई लोगों ने, इस घर में तो नहीं दिख रहा मुझे, बट जिस होटल में हम रुके हुए उन्होंने बना रखा है। एंड ऊपर देखो भाई वो पहाड़, उस पर पूरा ऊपर बर्फ बर्फ पड़ी हुई है और सूरज की किरणें गिर रही है। अब काफ़ी देर चल लिए, चढ़ लिए, उतर लिए ना, तो इतनी ज़्यादा ठंड नहीं लग रही है, ठंड बट हमें फील नहीं हो रही। तो आओ थोड़ा सा और एक्सप्लोर करके देखते हैं इस गाँव को। यहाँ पे जाने का मन कर रहा है भाई, बट रास्ता नहीं मिल रहा अपने को। कितना देखना फ्लो भाई पानी का तगड़ा ही है। ये भी एक होटल ही है काफी बड़ा सा, ज्यादा टूरिस्ट यहाँ पे है नहीं, ऑब्वियस रीजंस आपको पता ही है, कौन ही जाता है भाई चाइना बार बार। ऐसे ट्रक वाले ही ज्यादातर स्टे करते होंगे, वो भी अपने ट्रकों में सो जाते हैं। देखो ना लाइन से भाई रंग बिरंगे ट्रक लगे पड़े हैं पूरे रोड पे। तो यहाँ पे वही है जो बाइकर्स वगैरह है, वैसी कभी टूरिस्ट कोई घूमने आ गया या हम जैसा कोई नमूना इंडिया से ऑस्ट्रेलिया जा रहा हो जो, या नेपाल से ऑस्ट्रेलिया, तो वो आ जाते हैं चाइना एंटर करने के लिए। बस ओ आवाज सुनो, देखो कितनी तेज आ रही है भाई, देखना कितना तेज फ्लो है। देखो ओ भाई साहब गजब यार गजब।
ज़्यादा ही तेज फ्लो है तो मतलब कोई इसमें आगे आ जाए तो भाई रुके ही ना, बंदा बहता चला जाए, बहता चला जाए। ये एरिया ना मुझे मतलब हिमाचल और प्रॉपर उत्तराखंड वाले गाँव की वाइब दे रहा है। मतलब लोग भी वैसे ही है, हालांकि उन्हें ढंग से hindi आती नहीं है, टूटी फूटी hindi बोलते हैं, बट अच्छे लोग हैं नो डाउट, पैसा हड़पने की कोशिश नहीं करते। रूम भी सस्ते है भाई, 1500 नेपाली क्या ही होता है भाई, इंडिया के 900 रुपए में आपको अच्छा खासा रूम मिल रहा है। वो है ना, वो देखो वो ब्रिज दिख रहा है, वहाँ पे लोग जा रहे हैं, उसकी भाई यहाँ से एंट्री है। चलो सीढ़ी है थोड़ी बहुत चढ़ के देखते हैं अगर चढ़ा जाए। बाकी ये वो भाई लैंड क्रूजर जो मैंने आपको पिछले ब्लॉग में आज सुबह दिखाई थी, पुराने वाला मॉडल है, ये खड़ी हुई है। एंड यहाँ पर एक ये मोनेस्ट्री कहेंगे इसे, टेम्पल कहेंगे, I don't know, but पूजा करने का स्थान है। हाँ मोनेस्ट्री है भाई ये। ये देखो भाई मोनेस्ट्री है, अंदर वो व्हील लगा हुआ है तो प्रेयर करते हैं लोग। इस एरिया में जहाँ तक मुझे लगता है लोग बुद्धिज्म ही फॉलो करते होंगे, क्योंकि एक ही पूरे एरिया में मोनेस्ट्री दिखी है और तो कुछ नहीं दिखा मुझे, मंदिर मस्जिद वगैरह। जी हाँ भाई, ये जो सामने पहाड़ है ना वो चाइना साइड में ही है, क्योंकि देखो वो रहा बॉर्डर। ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हो ना, ये हाँ ये नहीं था यार, कहाँ गया, मेरे ख्याल से तो यही था, पता नहीं मैं खुद ही भूल गया, बट ये पहाड़ तो पक्का चाइना में ही लग रहा है मुझे। चलो भाई चलते हैं अपने होटल में, अब ठंड बढ़ती जा रही है, काम वाम भी निपटाना है, आज जल्दी सोना है, क्योंकि कल चाइना के टाइम के अकॉर्डिंग हमें सात साढ़े सात बजे बॉर्डर पहुंच जाना है, ताकि इनफ टाइम हो घूमने, मतलब क्लियरेंस के लिए पूरा। चाइना के 7 बजे का मतलब है यहाँ के भाई पाँच साढ़े पाँच, पाँच भी नहीं साढ़े चार बजे उठ जाओगे, साढ़े चार बजे भाई यहाँ तो अंधेरा होगा, और साढ़े चार बजे गाइड से बोलता हूँ भाई इतनी जल्दी तो नहीं आ सकते। ये है कि अरे हाँ गाइड बोल रहा था 9:30 बजे चाइना के, मतलब यहाँ के 7 बजे, ठीक है 7-8 बजे तो निकल ही लेंगे, 5 मिनट का रास्ता है। ये उठता नहीं है, वरना मैं तो उठ जाता हूँ सुबह 4 बजे ही, ऐसे मस्त योगा वोगा करता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ, 15 किलोमीटर की रनिंग करता हूँ, फिर कुछ हेल्दी खाता हूँ, फिर उसके बाद <laughs> मजाक कर रहे हैं भाई हम।
भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया? बारह बजे उठने वाला आदमी नहीं है, एडिटिंग ही लेट करते हैं।
देखो हम आलसी तो नहीं है, बट हाँ काम इतना होता है ना रात को कि सुबह फिर उठना नहीं जाता। तो जिस दिन निकलना होता है ना उस दिन भाई हम निकल भी जाते हैं 5-6 बजे, अगर बिल्कुल ही ऐसे जबरदस्ती वाला सीन हो कुछ, वरना तो फिर जब मैनेज हो सकता है तो क्या ही लेना देना फालतू है ना। हमारे डॉगी महाराज कहाँ गए, बिस्किट खाए या नहीं खाए, अभी क्लास लेता हूँ उनकी। सारे के सारे बिस्किट भाई यहीं छोड़ दिए देखो। हेलो जी, आप यहीं से हो?
हेलो। नहीं मैं मैं नुवाकोट से।
कहाँ से हो? नुवाकोट, मतलब नेपाल से ही हो?
हाँ नेपाल।
अच्छा, हम इंडिया से है, चाइना जा रहे हैं दिल्ली से।
इंडिया से कौन से?
आओ ले चले आपको,
ठीक है, हमारे पास वीज़ा पासपोर्ट नहीं लगा है तो इसीलिए।
अरे डिक, डिक्की में ले चलेंगे रख के।
हाँ ठीक।
<laughs> चलो ठीक है जी, ओके जी।
क्या है आपका यूट्यूब का नाम?
यूट्यूब है Indian backpacker, Subscribe करना है और वीडियो सारी देखनी है, एक एक वीडियो 5-5 बार देखो, पक्का प्रॉमिस।
Indian backpacker. हाँ। हाँ। ल पक्का। हाँ।
देख लो देख लो, टूटे ना प्रॉमिस, फिर हाथ ना छूटे साथ ना छूटे, ठीक है?
हाँ। ल मैं कमेंट हाल्नु फिर ठीक है ठीक है ठीक है।
ओके जी, चलो जी, okay bye bye,
आपका भी वीडियो आएगा।
Welcome to Nepal.
Thank you ji, thank you, welcome to Nepal हो गया जी हमारा। अरे हाँ, ये टाटा एस की कॉपी नहीं लग रही भाई, जो टाटा का ट्रक आता है, नाम भी देखो एस की जगह जैस लिख दिया, जे ए सी। ये भी मेरे को लग रहा है इंपोर्ट वाला ही है, क्योंकि देखो पन्नी वन्नी चढ़ी हुई है अंदर पूरी, तो नया का नया ट्रक है ही खड़ा हुआ है। ये इलेक्ट्रिक है या वो है डीजल है? इलेक्ट्रिक लग रहा है मुझे तो, देखना, क्योंकि टैंक तो है नहीं डीजल का, ये बैटरी है। हाँ भाई इलेक्ट्रिक है, वो देखो बिजली का साइन लग रहा है ना, तो वही है, बिजली वाला है ये, पूरा लंबा है यार काफी। तो वहाँ भाई four by four pickup truck खड़े हैं, उनकी कोई औकात नहीं है, है तो इसकी तो क्या ही होएगी। देख रहे हो भाई, गाड़ियों को औकात दिखा दी पूरी की पूरी। <laughs> तो भाई इस गांव का नाम है खट्टे कोला, जैसे वो बच्चे ने खट्टी टॉफ़ी खाई थी वैसे ही खट्टे कोला नाम है। तो इसका मैंने आपको पूरा टूर दे दिया, कैसा लगा आपको ये विलेज? बिल्कुल चाइना बॉर्डर से हार्डली 10 मिनट भी। रसुआ ना, रसुआ, हाँ रसुआ था गूगल मैप पे लिखा हुआ। तो कैसा लगा आपको बताना जी कमेंट सेक्शन में। ऐसे ही और भी आप वीरान दुनिया के कोने देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब मार लेना, और कोर्स का लिंक दे रखा है, जाके ना एनरोल करो, मेरी तरह पूरी दुनिया घूम पाओगे फ्री ऑफ कॉस्ट, और पैसा भी कमाओगे भाई घूमते घूमते, और क्या चाहिए जिंदगी में। कूपन कोड यूज कर लेना आई बी फोर्टी, चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। Let's go, come on follow me, cameraman follow me. लो जी अपना टाटा का भी ट्रक मिल गया है, प्रॉपर मेटल बॉडी वाला, ऐसे मतलब देख के ऐसा लगता है कि भाई सामने पहाड़ आ जाए पहाड़ को भी उड़ा देगा, इतनी मजबूती है इसमें। तो बढ़िया है यार। भाई एक और पार्किंग दिखी है यहाँ पे, तो उससे भी ज़्यादा गाड़ियाँ खड़ी हो और मस्त मस्त गाड़ी है बढ़िया। आओ, थोड़ा अंधेरा हो गया है, प्लीज़ मैनेज कर लेना, बट आपको दिखा रहा हूँ मैं अच्छी अच्छी चीज़ें। ये देखो भाई, ये देखो वो लेक्सस की कॉपी मैक्सस जो मैं बता रहा था ना, इसी की इलेक्ट्रिक गाड़ी है। क्या भाई ये तो लैम्बोर्गिनी उरुस लग रही है ना, पूरी उरुस की कॉपी है, डिट्टो की डिट्टो भाई आगे से। क्रेजी यार क्रेजी। प्रॉपर भाई 7 सीटर है ये तो, किया की जो वो नहीं है कार्निवल, उस जैसी लग रही है थोड़ी थोड़ी। और ये वो रही भाई मिनी कूपर की कॉपी जो मैं आपको दिखा रहा था, सेम टू सेम लगती है। बाकी एम जी की गाड़ियाँ खड़ी है भाई, जैसे वहाँ पे खड़ी हुई थी, काफी सारी है यार। यहाँ पे भी देखोगे ना दूर दूर तक भाई साहब, मतलब कितने करोड़ों का माल पड़ा है यहाँ बॉर्डर के साइड में, और ऐसी लवारिस, किसी को कुछ लेना देना नहीं। बाकी यहाँ पे देखो ये लकड़ियाँ पड़ी हुई है, आग जलाने के, खाना बनाने के काम आती है। पूरा काट काट के ढेर बना रखा है अच्छे से, जहाँ जो यहाँ के लोकल लोग हैं उन्होंने, क्योंकि भाई ठंड इतनी पड़ती है, दिसंबर में ही अभी 3-4 डिग्री पहुंच रहा है रात के टाइम पे टेम्परेचर, तो अभी जब जनवरी का सीजन आएगा उस टाइम तो गजब। एक्सक्यूज मी, यहाँ पे स्नोफॉल होती है क्या? कभी नहीं होती, कभी भी नहीं हुई आज तक। अच्छा ओके थैंक यू. स्नोफॉल तो नहीं हुई भाई कभी भी यहाँ पे, बट ठंड पक्की बात है, माइनस एक या माइनस दो तो हो जाता ही होगा जब पीक सर्दियाँ पड़ती होगी, तो इसलिए लकड़ियों का तो इस्तेमाल बहुत जरूरी है। तो भाई ऊपर का तो पूरा टूर करे है, नीचे कुछ ज्यादा है नहीं, पर एक और पार्किंग दिख गई मुझे। आओ भाई साहब यहाँ पे खड़ी है बी वाई डी यानी बिल्ड योर ड्रीम्स की गाड़ी, देखना वो एंड तक यहाँ से शुरू हो रही है और वो वहां तक गाड़ी है, कम से कम नहीं तो 100 से ऊपर गाड़ियां होंगी। ये भी ब्रांड न्यू बिल्कुल सारी की सारी इलेक्ट्रिक। वो देख रहे हो भाई नीचे तक पार्किंग है वो वहां तक। ओए होए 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 भाई, 100 क्या 100 से भी डबल लग रही है। क्रेजी सीन चल रहे हैं भाई, क्रेजी वाले यहाँ पे। तो कैसा लगा आपको ये पूरा गाँव का टूर? इसे तो भैया चाइना बॉर्डर की जगह गाड़ियों का पूरा गोदाम घोषित कर देना चाहिए, कार गोदाम रख दो इस गाँव का नाम, सही रहेगा ना। बाकी ठीक है जी, खत्म करते हैं वीडियो को, मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। फाइनली कल बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे हम और चाइना एंटर कर जाएंगे, तो vlogs देखते रहना ऐसे टाइम टू टाइम। लाइक कर देना, शेयर करो, कमेंट करो अच्छे अच्छे, और क्या करना है सब्सक्राइब विद बेल आइकन। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। Boom bye.